ओम गैंशी महागड़े शाय नमा राधे राधे दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों होली का पावन पर इस बाद 28 और 29 मार्च को है फालगुन पूर्मा यानि की 28 मार्च को होली का देहन का पर मनाया जाएगा और 29 मार्च दिन सौंबार को रंग वाली होली खेली जाएगी होली का हमारे शास्तों में विशिश महत्व बताया गया है शास्तों में बताया गया है कि फालगुन पूर्मा के दिन ही हिल्य कश्चुप के कहने पर उनकी बहन होलिका उनके पुत्र प्रहलात को लेका चिता पर बैठ गई थी और भगवान बिश्णूची की किरपा से भक्त प्रहलात तो बच गई लेकिन होलिका अगनी में चलकर भस्म हो गई तभी से इस दिन हर साल अन्याय और पाप पर न्याय और सत्य की बिजय की रूप में होलिका दहन किया जाता है माना जाता है होलिका की अगनी बहुत ही पावन होते है होली का दहन के समय सभी नकारात्मक उर्जा और बुराईयों का अंध हो जाता है गह दिन भक्ति की शक्ति के रूप में भी मनाया जाता है होली का दहन पर होली की पूजा का विशिश महत्व होता है शांस्तों के अनुसार होली के पूजा करने से घर में सुक सम्रध्धी आती है घर में शांती का बास होता है और भगवान विश्णुजी के कृपा प्राप्त होती है लिसंतान दमपत्यों को भी संतान सुक के प्राप्ती होती है वैसे तो होली की पूजा का हमेशा ही खास महत्व होता है लेकिन इस बार होली का देहन का दिन और भी ज़्यादा खास हो गया है क्योंकि इस बार पूरे 500 साल बाद कई दुल्लव सैयोग बन रहे हैं इस बार होली का दहन का दिन स्वासिध्धी योग, अम्रसिध्धी योग, धुरुप योग और ब्रध्धी योग में आ रहा है इन योग में होली की पूजा करने से लगारात्मक उजा नश्ट हो जाएंगी शुफलों की प्राप्ति होगी, आथिक संकर दूर होगा, दुख और कश्टों से छुटकारा प्राप्त होगा दोस्तों होली की पूजन का शास्तों में बिशिश महतो बताया गया है होली का पूजन करने के लिए होली में टोली, अक्छत, फूल, कच्चा, सूत, हल्दी, मूं, सत, नाज, गुलाल, नारियल, इत्यादी वस्तों चढ़ा कर होली की परिक्रमा कर पूजन किया जाता है शास्तों में कुछ बस्तों ऐसी बताई गई हैं जिन्हें होली में चढ़ानी से शुफलों की प्राप्ती होती है वहीं कुछ ऐसी बस्तों भी होती हैं जिन्हें अगर होली में चढ़ा दिया जाए तो इससे अशुफल की प्राप्ती होती है क्योंकि होली की रात को सिथी की रात कहा जाता है होली की रात सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरहें की उजाएं बहुत ही जादा हावी रहती है शुप कारे करने वाले लोगों को शुप फलों की प्राप्ति होती है और जाने अंजाने गलत कारे करने वाले लोगों पर नकारात्मक उजा हावी हो जाती है होली में सही बस्तुएं चढ़ाने से नकारात्मक उजा नश्ट होती है और घर में सुकसम्रधी आती है वहीं कुछ ऐसी बस्तुएं हैं जिन्हें अगर होली में चढ़ा दिया जाए तो उससे सकारात्मक उजा नश्ट हो जाती है और गरीबी और दरित्ता गले पर जाती है घर में गरीबी और दरित्ता का बास हो जाता है इसलिए होली में कुछ भी चढ़ाने से पहले आप इस वीडियो को एंट तक अवश्य ही देखें जिससे अंजाने में भी आप से कोई गलती ना हो दोस्तों बस्तुएं जानने से पहले आपको यह जानना आवश्यक है कि होली में आप किस समय बस्तुएं चढ़ाएं और होली का पूचन किस समय करें होली का पूचन हमेशा होली का देहन के दिन सुर्य उद्य के बाद ही करना चाहिए और भद्राकाल के दोरान होली का पूचन भूल कर भी नहीं करना चाहिए भद्राकाल के दौरान कोई भी बस्तू होली में नहीं चढ़ानी चाहिए इस पार भद्राकाल दुपहर एक बच का चववन मृट पस समाप्त हो जाएगा इसलिए आपको इस पार होली का पूचन दुपहर एक बच का चववन मृट के बाद ही कहना है क्योंकि भद्रकाल ऐसा काल होता है जिसमें कोई भी शुक कादर भी किया जाए तो भी उसके अशुक परणाम ही प्राप्त होते हैं इसलिए भद्रकाल की तौरान होली में कोई भी बस्तु ना चढ़ाएं दोस्तों सबसे पहली बस्तु है नारियल अधिकतर सभी लोग होली में नारियल चढ़ाते हैं नारियल को शास्तों में शिरी फल कहा जाता है यानि की मा लक्ष्मी जी का फल होली में नारियल चढ़ाने से घर्मी सुक सम्रधी आती है कर्ट भी जल्दी उतर जाता है आर्थिक संकट का सामना नहीं करना पड़ता लेकिन अगर आपने गलत तरहें से गलत नारियल हुली में चड़ा दिया तो आपको धनकी हानी का सामना करना पड़ेगा धन्सम्मंदी समस्यां लगातार बनी रहेंगी दोस्तों तीन तरहें के नारियल आते हैं एक पानी वाला नारियल एक बिना छिलके वाला नारियल सूखा नारियल जिसे गोला भी कहा जाता है और एक होता है जटा वाला नारियल तो होली में हमेशा जटा वाला सूखा नारियल जड़ाएं और नारियल खरीते समय आपको इस बात का भी विश्य ध्यान रख रहा हैं कि नारियल को लेकर आपको हिलाना है हिलाने पर अगर नारियल में आवास आती है यानि कि उसके अंदर गिरी है तो आपको वही नारियल होली में चरहाना है क्योंकि यही नारियल पूर्ण माना जाता है जिस नारियल को हिलाने पर आवास नहीं आती या फिर जो नारियल चटका हुआ होता है वहे नारियल अपूर्ण होता है उस नारियल को हुली में चढ़ाने से शुफलों की बजाए अशुफल की प्राप्ति होती है क्योंकि नारियल को पूर्ता का प्रतिक माना जाता है इसलिए सदैब हूली में साबुत जटा वाला गिरी वाला नारियल ही चढ़ाए नारियल चढ़ाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अकर आपको कोई नौकरी संबंधी परिशानी है तो आपको जलती होई होली में नारियल चढ़ाना चाहिए अगर आपको कारियों में सफलता नहीं मिल रही है तो होली चलने से पहले आपको नारियल पान और सुपारी के साथ होली में डालना चाहिए अगर आपको धन संबंधी समस्या है तो होली की साथ परिक्रमा करने के पश्चात आपको नारियल होली में डालना चाहें है अगर आपके उपर किसी के बुरी नजर लगी हुई हो कोई उपरी बाधा है कोई परिशानी है तो आपको नारियल को अपने सिर पर से साथ बार बारने के बाद नारियल को तीन बार पेट पर से मौली से लपेट कर मौली के में गाड़ बांद कर आपको इस बंदे हुए नारियल को होली में चढ़ाना चाहिए उतारा किये हुए नारियल को कभी भी आप बिना बांधे हुए होली में ना चढ़ाए इस बात का विशी स्थ्यान रखें दोस्तों नारिल के इलावा एक अन्य बस्तू है जिन्हें बढ़कुले कहा जाता है ये हम सभी होली में अवश्य ही चढ़ाते हैं गोवर के राउं सरकल बनाये जाते हैं जिन में छेद होता है ऐसे ही खिलोने चांद तारे भी बनाये जाते हैं इन सभी को सूखने के बाद मौली में डाल कर एक माला बनाई जाती है और इस माला को होली पर चढ़ाया जाता है बढ़कुले चढ़ाये बिना होली की पूझा पूर नहीं होती लेकिन हमेशा बढ़कुले चढ़ाते समय हम लोग बաुत बड़ी गलती करते हैं आथिकता सभी 저 फी लोग सिर्फ एक माला बढ़कुले की खोली पर चढ़ाते हैं अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आगे से पूल कर भी ऐसी गलती ना करें क्योंकि हमेशा बढ़ गुले की चार मालाएं चढ़ानी चाहिए और यह मालाएं परिवार के मुख्या को चढ़ानी चाहिए सबसे पहली माला पित्रों के नाम की होली पचढ़ाई जाती है दूसरी माला बजरंग बली के नाम की होली पचढ़ाई तीसरी माला शीतला माता के नाम की होली पचड़ाएं इसके बाद लाश्ट में चौथी माला आपको अपने परिवार के सभी सदस्यों के तरफ से होली पचड़ाने चाहिएं होली पर एक माला चड़ाने से जीवन में परिशानियों का सामना करना पड़ता है घर में बीमारी और परिशाने अपना देरा डाल लेते हैं इसलिए पित्रों की बर्जंग बले की शीतला माता की कृपा प्राप्त करने के लिए होले पर आप चार बड़कुले की माला चढ़ाएं ऐसा कहने से पित्रों और बर्जंग बले की कृपा से कष्टों और दोसों से छुटकारा प्राप्त होगा। साथी सीतला माता की कृपा से घर में किसी प्रकार की कोई बीमारी नहीं आएगे। दोसों तीसरी चीज है कच्चा सूथ। होली की परिक्रमा करते समय होली पर सदय कच्चा सूथ बादना चाहें। अथिकतर लोग रील जो सलाई वाली रील होते हैं उसके ठाके को होली पर बादने लग जाते हैं। ऐसा भूल कर भी नहीं करना चाहें। होली पर सदय कच्चा सूथ बादना चाहिए, होली की तीन या साथ परिक्रमा करनी चाहिए और तीन या साथ परिक्रमा करते समय आपको तीन बार या साथ बार कच्चा सूथ होली पर लपेचना चाहिए अधिकतार लोग यह गलती करते हैं कि अगर उनके सूत का एक बंडल एक परिक्रमा में ही खतम हो गया तो वो बाकी परिक्रमा खाली हाथ करते हैं ऐसा भूल कर भी नहीं करना चाहें चाहें कितने भी बंडल लगें लेकिन आप अगर तीन परिक्रमा कर रहे हैं तो तीन बार कच्चा सूथ होली पर लपेटें साथ कर रहे हैं तो साथ बार कच्चा सूथ होली पर लपेटें परिक्रमा करते समय भी आप इस बात का ध्यान रखें कि कई लोग कुछ टोने टोटके के लिए होली की उल्टी परिक्रमा करते हैं ऐसा भूल कर भी ना करें होली की सद्य सीधी परिक्रमा करें अगर आप होली की उल्टी परिक्रमा करेंगे तो आप पर नकारात्मक उजाएं हावी हो जाएंगे जिससे आपको नुकसान उठाना पड़ेगा होली की पूजा करते समय होली पर जल भी चड़ाया जाता है यह जल शीतला माता के लिए चड़ाया जाता है लेकिन ध्यान रखें होली का देहन के समय या होली का देहन के बाद होली पर जल भूल कर भी ना चड़ाया होली पर उतारा करते समय कई लोग अपने पुराने पहने हुए कपड़े या फिर अपने सिर के बाल काट कर होली में चड़ा देते हैं ऐसा भूल कर भी नहीं करना चाहिएं। ऐसा करने से आपको नकारात्मक उजा से छुटकारा मिलने की वजाए। नकारात्मक उजा का आपके उपर प्रभाव हो जाएगा। दोस्तों होली पर इन बस्तूओं को चढ़ाते समय आप इन बातों का विशित ध्यान रखें। चरहाने से पहले आप इस्तनान अवश्य ही कर लें। होली का पूजन करते समय महिलाएं अपने बालों को बांध कर रखें। और कोई भी सुगंदित बस्तू लगाकर परफ्यूम बगेरा या सौंदर प्रसादन को भी ब्यूटी प्रोड़क्स लगाकर आप होली का पूजन ना करें। होली का पूजन सादगी के साथ करें। क्योंकि होली के दिन सकारात्मक उजाओं के साथ ही नकारात्मक उजाओं का प्रभा भी बहुत जादा रहता है। और नकारात्मक उजाएं खुश्पू पर या फिस सौंदर प्रसादन पर बहुत जल्दी आकरशित होती हैं। इसलिए इन बातों का विश्री ठ्यान रखें। उमीद हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइक करें। हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिस्तिदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जिससे भेवी इसका लाब उठा सकें। हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तैंक्स फॉर वॉचिंग राधे राधे आप सभी को के अस्थी राधे किष्णा शेंगार परिवार की तरफ से होली की हादिक शुप कामना है।